Hello guys, welcome back to my YouTube channel SKM study a way of success. मैं हूं आपका एजुकेटर शिवम मिश्रा और यहां पे लेके आए हैं बेहतरीन सा मॉडल पेपर, कक्षा 12वीं हिंदी का मॉडल पेपर है। जी हाँ, आपका काफ़ी कमेंट था कि सर कोई ऐसा मॉडल पेपर लेके आए जो जिसको हम तैयार कर लें। लास्ट 2 डेज 3 डेज बचे हुए हैं और इसमें आपको कम से कम 100 में 100 स्कोर करना है। तो 100 में 100 स्कोर करना है तो भैया आपके लिए सबसे बेहतर वाले पेपर भी चाहिए, ये भी है। और हाँ, सबसे बड़ी इन्फॉर्मेशन ये है कि आपका Telegram SKM study number 1 बन चुका है यूपी बोर्ड एग्जाम में, क्योंकि यहाँ पे मैं सारी वीडियोस का फ्री में पीडीएफ प्रोवाइड करता हूँ। तो जाइए, इस मॉडल पेपर का भी पीडीएफ आपको मिल जाएगा, या फिर डायरेक्ट आप इसको हमारी वेबसाइट के थ्रू SKM study classes, किसके द्वारा, SKM study classes के द्वारा आप सर्च करके डाउनलोड कर सकते हैं फ्री में। पूरा वीडियोस का पूरा free PDF SKM study classes website पर आप डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर Telegram का लिंक आप ज्वाइन कर सकते हैं SKM study, जिसपे 31,000 से ज़्यादा बच्चे फ्री में नोट्स डाउनलोड कर पा रहे हैं। आप भी जाइए डाउनलोड कीजिए, ठीक है ना। पूरा टाइम कितना मिलेगा तो 3 घंटे 15 मिनट का आपको पूरा टाइम मिलेगा। और यहाँ पे आपका जो नंबर होने वाला है 100 अंकों का आपका क्या होने वाला है, पूर्णांक होने वाला है, जो कि काफ़ी आपको इंपॉर्टेंट रहेगा आपके बोर्ड एग्जाम में। इसलिए आप कोशिश करिए कि आप अच्छा से अच्छा नंबर आप अगेन करें अपने यूपी बोर्ड परीक्षा में। बस आपसे यही एक रिक्वेस्ट है कि आपके पास टाइम बहुत कम है और मेहनत आपको ज़्यादा करना है, लेकिन हाँ, आप स्मार्ट वर्क करिएगा, हार्ड वर्क के चक्कर में मत पड़िए, क्योंकि हार्ड वर्क से आपको सफलता मिलने वाली नहीं है। रही बात जीवन परिचय की, तो लास्ट 2 डेज पहले आपका जैसे ही मतलब अंतिम के 2 दिन पहले मैं आपको एक ही वीडियो में 5 जीवन परिचय कलेक्ट करवा के पीडीएफ में Telegram पे डलवा दूंगा नोट्स, आप वहां से पढ़ लीजिएगा, टेंशन मत लीजिए, मुझे एक दिन का समय दीजिए, आपको वहां पे मिल जाएगा, ठीक है ना। तो प्रारंभ के जो 15 मिनट आपको समय मिलेंगे वो प्रश्न पत्र पढ़ने के लिए निर्धारित होता है, आपको पता होगा, और 3 घंटे 15 मिनट आप हल करेंगे। लेकिन हाँ, इस बार यूपी बोर्ड ने बहुत सारे बदलाव किए हैं। बदलाव क्या किए हैं कि जो दिव्यांग होते हैं, दिव्यांग का मतलब समझ रहे हैं जिनके हाथ पैर या फिर शरीर से हैंडीकैप, यानी कि जो कि शरीर से कोई ना कोई उनका अंग खराब रहता है तो उनको दिव्यांग कहते हैं। तो दिव्यांग बच्चों के लिए इस बार 1 घंटे का एक्स्ट्रा टाइम दिया जाएगा यूपी बोर्ड की तरफ से, ठीक है ना। तो जो दिव्यांग है तो उनको 4 घंटे का समय मिलेगा आराम से करने के लिए। तो यहाँ पे आपको कितने अंक मिलने वाले हैं, आपके मन में यही रहेगा कि सर अगर हम इस वीडियो को देखते हैं तो मुझे कितने अंक मिलेंगे। तो मैं आपको बता दूं, इसमें आपको 30 अंक का ये पेपर लेके आए हैं, 30 अंक कंप्लीट होगा। एक गद्यांश, एक पद्यांश, 10 बहुविकल्पी, 10 नंबर बहुविकल्पी, 10 नंबर गद्यांश, 10 नंबर पद्यांश, यानी 100 में 30 यहाँ पे आपको मैं दिलाऊंगा। इसके बाद आपका 50-50 हम आएंगे स्कोर कराने के लिए ग्रामर का लेके, शाम तक वो भी मिल जाएगा वीडियो आपको व्याकरण का लेके, उसकी टेंशन आप बिल्कुल ना लीजिएगा। रही बात बायोलॉजी की, तो वो भी पेपर करवा देंगे। नीतीश सर तो आपको पढ़ा ही रहे हैं, हम भी पढ़ा रहे हैं, मेहनत करके हम लोग आपकी तैयारी पूरी करवाएंगे। चलिए, सबसे पहला प्रश्न है, अगर इसका उत्तर आपको मालूम है तो बिल्कुल आप कमेंट कीजिए, कमेंट बॉक्स ओपन है।
तो सबसे पहला प्रश्न है, बद्री नारायण चौधरी, इनको ही कहते हैं प्रेम घन। क्या कहते हैं? प्रेम घन द्वारा संपादित पत्रिका कौन सी है? आनंद कादम्बनी, दिनमान, साहित्यिक हिंदुस्तान या फिर आजकल। तो बद्री नारायण चौधरी प्रेम घन द्वारा संपादित जो पत्रिका है वह आपकी है आनंद कादम्बिनी। आनंद कादम्बिनी के जो रचयिता है या फिर पत्रिका है, किसकी पत्रिका है? बद्री नारायण चौधरी यानी प्रेम घन की। यह क्या है? यह पत्रिका के संपादक का नाम है। क्लियर है यहाँ तक? अगर आपको समझ में आया होगा तो बिल्कुल आप 1000 लाइक करेंगे। मैं आशा करता हूं आप लोग 1000 लाइक, धीरे धीरे आप इसको 1 लाख में कन्वर्ट करेंगे। ठीक है, अगला प्रश्न यहाँ पे, निम्न में से ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक हैं। निम्नलिखित में से ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक कौन है? राम कुमार वर्मा, जयशंकर प्रसाद, बालकृष्ण भट्ट, महावीर प्रसाद द्विवेदी। तो ध्रुव स्वामिनी नाटक के जो लेखक का नाम है वो है जयशंकर प्रसाद। कौन है? जयशंकर प्रसाद जी ध्रुव स्वामिनी नाटक के लेखक हैं। तो जो आपके पिछले साल के, ये पूरे पूरे पिछले साल के प्रश्न है, प्रीवियस ईयर, जी हाँ, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर है, यानी कि पिछले साल के प्रश्न है। और इन पिछले साल के अगर आप प्रश्न तैयार कर लेंगे तो 100% गारंटी है प्यारे बच्चों, यहाँ से आएंगे ही आएंगे प्रश्न। क्लियर है? अगला प्रश्न यहाँ पे, अशोक के फूल निबंध के लेखक हैं। तो अशोक के फूल के निबंध के लेखक कौन है? रामचंद्र शुक्ल, हजारी प्रसाद द्विवेदी, विद्या निवास मिश्र या फिर रामविलास शर्मा। तो अशोक के फूल के निबंध के लेखक कौन है? तो अशोक के फूल के जो निबंध के लेखक है वह है हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी कौन है? यह आपके हैं अशोक के फूल के निबंध के लेखक हैं। क्लियर है? अगला प्रश्न है, प्रेमचंद्र की कहानी का नाम क्या है? कफन, गुंडा, रोज या फिर चीप की दावत। तो प्रेमचंद्र की कहानी का नाम कफन है। प्रेमचंद्र की कहानी का नाम क्या है? कफन है। क्लियर है? अगला प्रश्न है, निम्न में विद्यानिवास मिश्र निबंधकार है। निम्नलिखित में से विद्यानिवास मिश्र निबंधकार है, किसके निबंधकार है? ललित निबंध के, विचारात्मक निबंध के, मनोवैज्ञानिक निबंध के, भावनात्मक निबंध के। तो विद्यानिवास मिश्र निबंधकार है, किसके निबंधकार है? तो है आपके ललित निबंध के निबंधकार है। विद्यानिवास मिश्र ललित निबंध के क्या है? निबंधकार है। क्लियर है? अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए, 5 अंक मैंने करवा दिया बहुविकल्पी, अब 5 अगला बहुविकल्पी करवाएंगे। एक गद्य साहित्य, एक पद्य साहित्य का विकास और एक इतिहास। ठीक है, निम्न में पृथ्वीराज रासो का रचना काल है। जो पृथ्वीराज रासो है यह किस काल की रचना है? वीरगाथा काल, भक्ति काल, रीति काल, आधुनिक काल। तो जो पृथ्वीराज रासो है यह वीरगाथा काल की रचना है। कब की है?
यह रचना काल वीरगाथा काल की है। कौन है प्यारे बच्चों? आपकी पृथ्वीराज रासो है। क्लियर है यहाँ तक? कोई दिक्कत है बिल्कुल आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, हम आपका रिप्लाई करने के लिए हमेशा तैयार है। ठीक है, और इसका पीडीएफ के लिए अर्जेंट इंफॉर्मेशन याद कीजिए, जाके हमारी ऑफिशियल वेबसाइट का नाम क्या है एक बार प्लीज़, अगर आप SKM study जुड़े हैं तो गूगल पे सर्च कीजिए प्लीज़। आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है कि आप लोग इतनी तो हेल्प जरूर करेंगे। SKM study classes, skmstudyclasses.com। ठीक है, यहाँ पे आपको क्या मिलेगी? पीडीएफ मिलेगी, मॉडल पेपर मिलेंगे। पूरा मैं मॉडल पेपर वहाँ पे अपलोड कर दिया हूँ। निम्न में से ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि है। निम्नलिखित में से ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि कौन है? तुलसीदास, सूरदास, कबीरदास या फिर जायसी। तो जो ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि जी हैं वह है आपके सूरदास। कौन है? सूरदास जी हैं। सूरदास कौन है? ज्ञानाश्रयी शाखा के प्रमुख कवि हैं। बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इम्पॉर्टेंट प्रश्नों को ही आपको तैयार करना है जो कि आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में आए। ऐसे प्रश्नों को बिल्कुल भी आपको नहीं पढ़ना जो कि आपके 24 मार्च यूपी बोर्ड एग्जाम में पूछे ही नहीं जाएंगे। आप ही बताइए उन प्रश्नों को क्या मतलब है पढ़ने से जो कि आपके यूपी बोर्ड परीक्षा में आएंगे ही नहीं। तो केवल आप उन्हीं प्रश्नों को पढ़ के जाइए ना जो कि 24 मार्च को आएंगे, है कि नहीं? कमेंट कीजिए, बिल्कुल एकदम तगड़े से तैयारी हम आपकी करवाएंगे। अगला प्रश्न यहाँ पे, निम्न में से कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम क्या है? जो कामायनी का प्रथम सर्ग का नाम क्या है? चिंता है, आशा है, श्रद्धा है या फिर ईड़ा है। तो जो कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम है वो चिंता है। क्या है? चिंता जो है यह कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम है। तो कामायनी के प्रथम सर्ग का नाम चिंता है। क्लियर है? अगला प्रश्न यहाँ पे, निम्न में से सुमित्रानंदन पंत सुकुमार कवि हैं। सुमित्रानंदन पंत सुकुमार कवि किसके हैं? प्रकृति के, श्रृंगार के, ज्ञान के या फिर भक्ति के। तो जो सुमित्रानंदन पंत जी हैं यह प्रकृति के हैं। सुकुमार कवि किसके हैं? प्रकृति के हैं। अगला यहाँ पे लास्ट वाला 9 यानी 10वां बहुविकल्पी कह सकते हैं या फिर दूसरा पांचवा बहुविकल्पी कह सकते हैं। क्या है यहाँ पे? निम्नलिखित में से राम की शक्ति पूजा कविता के रचयिता कौन है? राम की शक्ति पूजा की कविता के रचयिता कौन है? जयशंकर प्रसाद, मैथिली शरण गुप्त, सूर्यकांत त्रिपाठी निराला या फिर अज्ञेय। तो राम की शक्ति पूजा कविता के जो रचयिता है यह सूर्यकांत त्रिपाठी उर्फ निराला जी है। क्लियर है? तो यहाँ पे आपके मैंने 10 ऑब्जेक्टिव मैंने प्रश्नों को करवाया। इन 10 ऑब्जेक्टिव प्रश्नों का मतलब ये है कि 10 प्रत्येक एक अंक यानी टोटल कितना आपका 10 अंक आपको मिलेगा ही मिलेगा। इसके बाद आपके क्या है यहाँ पे गद्यांश पर आधारित प्रश्न है। टोटल कितना 10 अंकों का गद्यांश है। क्या है यहाँ पे गद्यांश, इसको सबसे पहले पढ़ेंगे फिर इसको हम लोग हल करेंगे। मैं खास तौर से युवा छात्रों से ही क्यों मिलता हूँ? इस सवाल का जवाब तलाशते हुए मैं अपने छात्र जीवन के दिनों के बारे में सोचने लगा। रामेश्वरम के द्वीप से बाहर निकलकर यह कितनी लंबी यात्रा रही, पीछे मुड़कर देखता हूँ तो विश्वास नहीं होता। आखिर वह क्या था जिसके कारण यह संभव हो सका? महत्वाकांक्षा थी या फिर कुछ और बात थी? इसको आगे इन्होंने मेंशन किया है कि कई बातें मेरे दिमाग में आती है। मेरा ख्याल है कि सबसे महत्वपूर्ण बात यह रही है कि मैंने अपने योगदान के मुताबिक ही अपना मूल्य आंका। बुनियादी बात जो आपको समझनी चाहिए वह यह है कि आप जीवन की अच्छी चीज़ों को पाने का हक रखते हैं, उनका जो ईश्वर की दी हुई है। जब तक हमारे विद्यार्थियों और युवाओं को यह भरोसा नहीं होगा कि वे विकसित भारत के नागरिक बनने के लिए योग्य हैं, तब तक वे जिम्मेदार और ज्ञानवान नागरिक भी कैसे बन सकेंगे। तो ये देखिए, जो यहाँ पे एक लाइन लगाई गई है नीचे, इसको कहते हैं रेखांकित अंश। और ये आपका ये 2 अंक का प्रश्न आएगा, तो इसको मैं आगे पढ़ूंगा। सबसे पहले यहाँ से प्रश्न उठेगा और ये सबसे पहले आपको बता दें कि 10 अंक का रहेगा, 5 प्रश्न बनेंगे, प्रत्येक प्रश्न के 2 अंक मिलेंगे, टोटल कितना आपका 10 अंक हो जाएगा। चलिए, सबसे पहला आपका प्रश्न है, लेखक युवा छात्रों से क्यों मिलता है? लेखक कौन है यहाँ पे? डॉक्टर APJ Abdul Kalam है, तो आपको सीधा लिखना है डॉक्टर APJ Abdul Kalam अपने छात्र जीवन की यादों के कारण युवा छात्रों से मिलते थे। क्यों? क्योंकि कभी ना कभी APJ Abdul Kalam यानी कि लेखक भी युवा छात्र ही थे, इसीलिए उनकी यादें युवा छात्रों से जुड़ी थी, इसीलिए ये क्या करते थे, युवा छात्रों से मिलते थे। बस काम खत्म। आप देखिए, इन सवालों का प्रश्न इसमें भी आप ढूंढ सकते हैं। कहाँ पे? यहाँ पे मैं खासकर युवा छात्रों से ही क्यों मिलता हूँ, इस सवाल का जवाब तलाशने के लिए मैं अपने छात्र जीवन के दिनों के बारे में सोचने लगा। यानी कि इन्होंने एक चीज मेंशन की है ना कि मैं खास तौर से युवा छात्रों से क्यों मिलता हूँ, क्योंकि मैं छात्र जीवन के दिनों के बारे में सोचने लगा। यानी कि जब ये छात्र थे, कौन छात्र था? डॉक्टर APJ Abdul Kalam, यानी कि लेखक जब छात्र थे तो वो भी अपने द्वारा किए गए कार्यों को सोचने लगे और उसी सोचने के कारण ये मतलब उसको दोबारा से अपने जीवन में महसूस करने के लिए छात्रों के पास जाया करते थे। क्लियर है? अगला प्रश्न है, आप किन चीजों को के पाने का हक रखते हैं? आप मतलब किन चीजों को पाने का हक रखते हैं? तो आपको सीधा यहाँ पे बता देना है कि हम जीवन की अच्छी चीजों का पाने का हक रखते हैं, यानी कि हमें अपने जीवन में अच्छी चीजें मिले जिससे हम सीख पाए और अपने जीवन को अच्छे से सुधार पाएं। आप कहेंगे गुरुजी इसका उत्तर कहाँ पे, तो इसका भी उत्तर भैया इसी में मिलेगा। जब इसको पढ़ेंगे ना तो आपको इसी में इसका उत्तर मिलेगा। क्या मिलेगा? आप जीवन की अच्छी चीज़ों को पाने का हक रखते हैं। यहाँ पे यही चीज़ है, आप किन चीज़ों के पाने का हक रखते हैं? आप जीवन की अच्छी चीज़ों का पाने का हक रखते हैं। क्लियर है यहाँ तक है। अगला यहाँ पे प्रश्न बना है, उक्त पंक्तियों से आपको क्या प्रेरणा मिलती है? यहाँ पे जो बताया गया है इनसे आपको क्या प्रेरणा मिलती है, या फिर आप यहाँ पे कह सकते हैं कि इससे आपको क्या प्रेरणा मिलती है। तो आप सीधा लिख देंगे कि उक्त पंक्तियों से यह प्रेरणा मिलती है कि मानव महत्वाकांक्षा के बल पर ही अपने जीवन में आगे बढ़ सकता है। यदि उसके पास महत्वाकांक्षा नहीं है तो कभी भी अपने जीवन में आगे नहीं बढ़ सकता, बल्कि हमेशा और हमेशा गिरता चला जाएगा। क्लियर है। अगला यहाँ पे रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश कहाँ से कहाँ तक है? जब तक हमारे विद्यार्थियों और युवाओं को भरोसा नहीं होगा कि वे विकसित भारत के नागरिक बनने के योग्य हैं, तब तक वे जिम्मेदार और ज्ञानवान नागरिक भी कैसे बन सकेंगे? तो आपको सीधा बता देना है, अनेकानेक उपलब्धियों एवं प्रसिद्धियों के धनी डॉक्टर APJ Abdul Kalam ने प्रस्तुत अंश के माध्यम से भारतीय युवाओं को यह बताना चाहते हैं कि जब तक उन्हें यह विश्वास नहीं होगा कि वे देश के नागरिक बनने की संपूर्ण योग्यता स्वयं में रखते हैं, तब तक वे एक जिम्मेदार और ज्ञानवान नागरिक नहीं बन सकता। क्लियर है। अगला यहाँ पे प्रश्न बनेगा, पाठ का शीर्षक और लेखक का नाम लिखिए। जब आप इसको एक बार अच्छे से पढ़े रहेंगे तो आपके दिमाग में आ जाएगा कि इस पाठ का शीर्षक यानी कि इस पाठ का नाम क्या है और इसके रचयिता कौन है। तो आपको सीधा लिख देना है कि प्रस्तुत गद्यांश के पाठ का शीर्षक हम और हमारा आदर्श है और इसके लेखक डॉक्टर APJ Abdul Kalam है। क्लियर है। पहले तो गद्यांश पर हुआ, पद्यांश पर आधारित प्रश्न बनेगा, 10 अंकों का रहेगा। यहाँ पे 5 प्रश्न पूछे जाएंगे और 2 नंबर मिलेगा। यहाँ पद्यांश क्या है? नीले ले फूले कलम दल सी गात की श्यामलता है, पीला प्यारा बसन कट में पहनते हैं फबीला। क्लियर है। छूटी काली अलख मुक्की कांति को है बढ़ाती और सदु दृश्यों में नवल तन की फुटती सी प्रभा है। सांचे ढाला सकल बपू है विव्य सौंदर्यशाली और सत्पुष्पों सी सुरभि उसकी प्राण संपोषिका है। दोनों कंधे वृषक वर्षे हैं बड़े ही सजीले, लंबी बाहें कलब करसी शक्ति की है पेटिका। पेटिका मतलब होती है कमर, क्या है यहाँ पे? कमर है, ठीक है ना। अगली है यहाँ पे प्रश्न, अब यहाँ से प्रश्न बनेगा, क्या प्रश्न बनेगा? प्रश्न यहाँ पे बनेगा कि राधा पवन से कृष्ण को पहचानने का क्या उपाय बताती है? जो राधा है यह पवन से कृष्ण को पहचानने का क्या उपाय बताती है? तो राधा पवन से कृष्ण को पहचानने का यह उपाय बताती है कि उनके शरीर की श्यामलता छवि नीले कमल पुष्प के समान है तथा वह अपने शरीर पर आकर्षक पीला सुंदर वस्त्र कमल तक धारण किए रहेंगे। क्लियर है। अगला यहाँ पे प्रश्न है, क्या यहाँ पे अलग तथा सकल शब्द का अर्थ लिखिए। तो अलग शब्द का अर्थ होता है बालों की लट और सकल का अर्थ होता है संपूर्ण। अगला है कलाकर्षी में कौन सा अलंकार है? तो कलाकर्षी में उपमा अलंकार है। रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। रेखांकित अंश कहाँ से कहाँ तक है? तो यहाँ से यहाँ तक है। देखिए दोनों कंधे वृषभ वर से हैं पेटिका तक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? श्री कृष्ण के दोनों कंधे विशाल और बहुत ही बलिष्ठ हैं तथा उनकी दोनों भुजाएं हाथी के सूंड के समान शक्तिशाली है। अगला प्रश्न बनेगा पाठ का शीर्षक और कवि का नाम लिखिए। तो पाठ का शीर्षक पवनदूतिका है और इसके कवि अयोध्या सिंह उपाध्याय यानी कि हरियोध जी है। क्लियर है। और यहाँ पे मैंने 30 अंक का बताया इसमें, और बिल्कुल आप इसको पढ़ के जाएंगे। 24 मार्च को इससे बाहर आएगा नहीं पेपर में। और हाँ, पीडीएफ के लिए आप सर्च कीजिए गूगल पे skmstudyclasses.com या फिर डायरेक्ट आप क्लिक करके भी आप वेबसाइट से डाउनलोड कर पाएंगे। ओके दोस्तों, thank you, जय हिंद, टेक केयर, बाय बाय।